नमस्कार साथियों, आपको बहुत बहुत स्वागत है academy of science and arts by author Prakash sir के यूट्यूब चैनल पर। आज चर्चा करेंगे हम रैयतवारी व्यवस्था, जो कि भू राजस्व ब्रिटिश शासन की जो भू राजस्व नीति थी उसके बारे में चर्चा चर्चा करेंगे। आज हम चर्चा करेंगे रैयतवाड़ी व्यवस्था, रैयत रैयतवाड़ी व्यवस्था, रैयतवाड़ी व्यवस्था के बारे में चर्चा करेंगे हम लोग कि आखिर में है क्या रैयतवाड़ी व्यवस्था है क्या, उसके बारे में चर्चा करेंगे। जैसा कि इससे पहले हमने वीडियो बनाया था स्थाई बंदोबस्त। सबसे पहले इसके जो जन्मदाता थे वो कौन थे, तो ये थे थॉमस मुनरो, थॉमस मुनरो और एवं कैप्टन रीड, कैप्टन रीड। मतलब रैयतवाड़ी व्यवस्था जो शुरू करने का काम किया था दो व्यक्ति ने किया था, एक था थॉमस मुनरो और एक था कैप्टन रीड। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि रैयतवाड़ी व्यवस्था किसने शुरू किया था, तो थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड के द्वारा। जैसे अस्थायी बंदोबस्त किसने शुरू किया था, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने शुरू किया था। तो ये जो लागू की गई थी सबसे पहले कहाँ की गई थी यह व्यवस्था, तो मद्रास में एवं बम्बई में लागू की गई थी। जैसा कि बिहार, बंगाल और उड़ीसा में जो है अस्थायी बंदोबस्त सबसे पहले लागू किया गया था। लेकिन अगर आप बात करते हैं रैयतवारी व्यवस्था की, तो थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड के द्वारा मद्रास और बम्बई में किया गया था। मद्रास और बम्बई में जो है थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड के द्वारा रैयतवारी व्यवस्था लागू किया गया था। लेकिन दूसरे तरफ अगर बात करते हैं अस्थायी बंदोबस्त की, तो उसको लागू करने का काम लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था। पहले बिहार, उड़ीसा, बंगाल में लागू किया था। इसके अंतर्गत क्या किया जाता था कि जो जमीन धारक है, है ना, इस इस, इस रैयतवारी व्यवस्था के तहत जो है जो जमीन जमीन का मालिक है भूस्वामी स्वीकार करके उसका साथ लगान की शर्तें तय की गई थी। मतलब भूस्वामी को स्वीकार करते हुए लगान की लगान जो है तय कर दिया गया था, कर दी गई थी कि मतलब आपको इतना लगान देना है, है ना। इसी में एक और है हम जिसकी चर्चा करते हैं वो है महालवाड़ी व्यवस्था। महालवारी व्यवस्था, ये महालवाड़ी व्यवस्था है क्या, इसको देखिए। इसके जो जनक हैं वो हाल मैकेंजी हैं, हाल मैकेंजी। मतलब महालवाड़ी व्यवस्था के जनक जो हैं हाल मैकेंजी है और रैयतवाड़ी व्यवस्था के जनक जो हैं वो थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड हैं। और अगर हम अस्थाई बंदोबस्त की बात करें तो अस्थाई बंदोबस्त को जो है लागू करने का काम जो किया था वो जन्मदाता जो है लॉर्ड कॉर्नवालिस से। दक्कन के कुछ क्षेत्र को इसमें जो है सबसे पहले जो है लाया गया था, दक्कन का कुछ पार्ट था उसको, जैसे हो गया आपका संयुक्त प्रांत हो गया, संयुक्त प्रांत हो गया, उसके बाद आपका हो गया आगरा हो गया, उसके बाद आपका हो गया अवध को सबसे पहले इस बंदोबस्त के तहत जो है ला, लाया गया। पंजाब का कुछ हिस्सा हो गया, पंजाब का कुछ कुछ हिस्सा हो गया। इस व्यवस्था में प्रत्येक जागीर या गांव के अनुसार अंग्रेजों ने राजस्व निश्चित किया। प्रत्येक गांव के अनुसार जो है जागीर या जागीर या राजस्व जो है निश्चित किया था इस व्यवस्था के तहत, है ना। तो ये रेवेन्यू कलेक्ट करने का साधन था अंग्रेजों का। तीन तरह की, की बात की, अस्थायी बंदोबस्त, रैयतवारी और महालवारी, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।